कि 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 हलो फ्रेंड्स एंड वेल्कम बैक टो अनदर वीडियो और स्वागत आपका एक और न्यू वीडियो में और जैसे कि आपने एक चीड नोट करी होगी कि Mio 10 के अंदर Mio 11 के अंदर हमारे फोन का जो वॉल्यूम स्लाइडर होता है जिससे हम वॉल्यूम को कम या ज्यादा करते हैं आपने देखा होगा दोनों सेम है Mio 10 के अंदर भी ऐसा ही ता 11 के अंदर भी बिल्कूर सेम वैसा है कोई इसके अंदर चेंज नहीं किया गया तो क आप पूरा कर देंगे चलिए आज किस वीडियो को शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स यह है मेरे पास MI Redmi Note 5 और जैसे कि मैं आपसे बोलता हूँ इन फीचर को भी आप अपने किसी भी फोन के अंदर यूज कर सकते हैं as usual सबसे पहले मैं आपको एक बार आपके फोन का default volume slider इतना ही नहीं चार के चार option है चारो ही काफी अच्छे से work भी करते हैं और अपने फोन के अंदर कुछ चोटे मोटे changes करने के बाद इस तरह के कुछ unique volume slider को आप अपने फोन के अंदर यूज कर सकते हैं जो कि दोस्तों काफी आदा अच्छे लगते हैं इसके अंदर जो मेरा slider को यूज करते हैं अवाज बढ़ाने के लिए अंकम करने के लिए उस तरह से आप इनको भी यूज कर सकते हैं उसी तरह से बिलकुर same ये work करेंगे काफी अच्छे आपको performance मिलेगी काफी light भी है और काफी अच्छा भी है और इसके लावा काफी लोगों को मैंने देखा है जिनको दोस्तों MI के volume slider पसंद होते हैं और उनके पास कोई other phone है तो इसके मदद से आप MI के volume slider को भी अपने phone के अंदर use कर सकते हैं जो default वाले होते हैं बलकि ये उससे भी ज्यादा अच्छा है और ये देखें बिलकुर default slider है अगर आपके पास कोई other brand का phone है तो उसके अंदर आप MI के volume sliders को भी use कर सकते हैं तो ये काफी अच्छे से दोस्तों work करता है और इनको use करना भी काफी simple इसके लिए हम एक application की जुरत पड़ेगी इसका नाम है volume styles देखें मैंने काफी आरे volume sliders की वीडियो बना रखिया बट ये काफी new है और इसको स्रिफ आपको मैं बता रहा एक्टिवेट करने के लिए उपर की तरफ start button आपको दिख रहा होगा start button पे click करने के बाद ये तीन permission दे रखिये हैं ये आपको allow करवानी पड़ेंगी modify system कर दीजे और do not disturb कर दीजे जिससे कि जो volume है वो आपका volume control वो बिल्कुर अच्छे से work करेगा और काफी लोग बोलते ह यह हमारे phone में work नहीं कर रहा है तो वो accessibility को enable नहीं करवाते हैं तो इसको enable करवाना most important है तो मैं भी इसको फटाफट से इनेबल कर देता हूं enable करने के बाद देखें नीचे की तरफ आपको कुछ option दिख रहे होंगे इनको बिल्कुर भी मत छेड़िए इसमें बंदा confuse जाता क क्या customize करें क्या advance करें साइट चोटा बड़ा कुछ मत छेड़िए इसको बस आप simply आप यहां पर देखें तो इसके अंदर सारे brand के है iOS के Samsung के Android के और यहां पर MIUI के है Oxygen OS के है Wave जो की मेरा favorite है Windows 10 तो काफी सारे इसमें आपको दे रखें तो कोई भी iOS पर जैसे मैंने क्लिक कर रहे हैं और अगर आपको कुछ advance करना कुछ अच्छा ट्राइ करना तो यह application आपको काफी यादा पसंद आएगी क्योंकि इसके जो volume sliders है वह बहुत ज्यादा यूनिक है और इनको आप use करके अपने फ्रेंड वगेरा को भी दिखा सकते हैं तो बहुत बढ़िया application है उससे सब्सक्राइब कर सकते हैं तो मैं मिलता हूं आपसे एक और नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थैंक्स वर वाचिंग